आदी शंक्राचारी की प्रतीमा का आज अनावरन किया गया मद्यपरदेश के मुख्यमंत्री शिवराद सिंग चोहान ने आदी शंक्राचारी की प्रतीमा का अनावरन किया 2141 करोड रुपे की लागत से ये प्रतीमा तयार हुई आधी शंक्राचारी की बारह वर्ष की उम्रवाली ये प्रतिमा बनाई गई है बारह वर्ष की उम्र में शंक्राचार उंकारेश्वर आये थे और आज इस प्रतिमा का अनावरण किया गया है आदि शंक्राचारी की ये भव्य मूर्ती 12 वर्ष की उम्रवाली इस प्रतिमा का अनावर्ण उंकरेश्वर में किया गया पर हुई चर्चा के बीज वीजेपी की तरफ से निशिकान दूबे के बोलने पर विपक्ष ने हंगामा मचा दिया जिसके बाद ग्रे मंत्री अमिट शाह ने विपक्ष को जवाब दिया और उन्होंने विपक्ष पर पलटवार करते हुए उसे महिलाओं की चिंता पर नसीहत दे दी इससे पहले लोगसभा में इस बिल पर बीजेपी की तरफ से किसी महिला सांसत के ना बुलने पर विपक्ष ने हंगामा किया चर्चा के दौरान कॉंग्रेस सांसत राहूल गांधी ने इस बिल में OBC को आरक्षन देने की मांग की यही नहीं उन्होंने जाती जनगन्ना जल्द से जल्द करवाने की भी मांग की और OBC कोटे के बिना महिलाओं के लिए आरक्षन वाले इस बिल को अधूरा बताया इस दौरान राहूल गांधी ने परिसीमन और जनगन्ना के बिना ही इस बिल को जल्द लागू करने की मांग की महिला आरक्षन बेल यानी की नारी शक्ती बंदन विधैक पार आज राजसभा में चर्चा की जाएगी राजसभा के सभपती जगदीब धनकड ने सदन में इसका एलान किया एलान करते हुए जगदीब धनकर ने कहा कि सदन में अलग-अलग दलों के नेताओं के साथ विचार विमर्ष करके ये तैग किया गया है कि समविधान विधैक धोजा 23 पर राजसभा में चर्चा की जाएगी राजसभा में आज करीब साड़े साथ घंटे बिल पर चर्चा की जाएगी राजसभा में महिला आरक्षन बिल पर बीजपी अध्यक ज्यपी नडड़ा और वितमंत्री निर्मला सीतारमन का नाम सरकार की ओर से प्रमुक वक्ताओं की सूची में है तो कॉंग्रस के तरफ से बोलने वाले सांसुदों में रंजीत रंजन, रजनी पाठिल, फूलो देवी नेताम, अमी बेन यागनिक और केसी विणू गुपाल है और राजी सभा से बिल पास होने के बाद इसे राश्टुपती, द्रौपती, मुर्मो की मनजूरी के लिए भेजा जाएगा राश्टुपती की स्विक्रिती मिलने के बाद ये कानून बन जाएगा महिला आरक्षन बिल नाई संसत के लोकसभा में पास हुआ है पास होने वाला पहला बिल भी है बिल के मुताबिक लोकसभा और राज्यों की विधान सभाव में महिलाओं के लिए 33 फीसदी रिजर्वेशन लागू किया जाएगा लोकसभा की 543 सीटों में से 181 महिलाओं के लिए आरक्षित हूँगी यह रिजर्वेशन 15 साल तक रहेगा इसके बाद संसद चाहे तो इसके अवधी बढ़ा सकती है यह आरक्षित सीधे चुने जाने वाले जन प्रतीनिधियों के लिए लागू होगा यानि ये राजुसभा और राजु के विधान परिशदों पर लागू नहीं होगा